Welcome back to my YouTube channel. तो, तो आज हम आपके लिए नया प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं जो कि है प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाएँ। ये पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने फिफ्टी क्वेश्चन दिए थे, काफ़ी अच्छे आंसर आप सभी ने दिए थे दोस्तों। तो मुझे लग रहा है कि इसमें जो है थोड़ा आगे बढ़ाया जाए क्योंकि इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ऐसा करेंगे, पचास क्वेश्चन जो है आज और ले लेंगे। इसमें पचास क्वेश्चन में भी हम इम्पोर्टेंट लेंगे सारे। इसमें जो पहला प्रश्न है, पल्लव वीणा एवं गुंजन नामक रचनाओं के रचनाकार हैं। तो इसके रचनाकार कौन है दोस्तों? तो ये है आपके सुमित्रा नंदन पंत। मनमथ सागर किसकी रचना है? लीलाधर जगूड़ी, मोलाराम, मृणाल पांडे, गुमानी पंत। तो किसकी रचना है ये? मोला राम की। विषकन्या नामक रचना किसकी है? विषकन्या किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है शिवानी, यानी कि जो गौरा पंत हैं उनके द्वारा। शैलेश मटियानी ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की है? खेल, पत्रकारिता, साहित्य, राजनीति। तो इन्होंने किसमें की है? साहित्य में। शैलेश मटियानी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म कहाँ हुआ था? अल्मोड़ा में। इलाचंद्र जोशी का पहला उपन्यास कौन सा है? लज्जा, प्रेत और छाया, संन्यासी और निर्वासित। तो इनके जो पहला उपन्यास है वो है लज्जा। अगला प्रश्न, बागी टिहरी किसकी रचना है? डॉक्टर गोविंद चातक, लीलाधर जगूड़ी। इसमें दो ही ऑप्शन है दोस्तों, तो देखते हैं कौन है। तो इसका जो सही उत्तर है सत्तावन वाले का, इसका है विद्यासागर नौटियाल। विद्यासागर नौटियाल, तो आप नोट कर लीजिएगा। परिधि पर स्त्री किसकी कृति है? परिधि पर स्त्री किसकी कृति है? मृणाल पांडे की। लेखक की रोटी की रचना किसकी है? यह है आपका मंगलेश डबराल की। तिब्बत की बेटी किसकी कृति है? तिब्बत की बेटी बल्लभ डोभाल की। आहुति किसकी रचना है? सुमित्रा नंदन पंत, इलाचंद्र जोशी, पार्थ सारथी डबराल और डॉक्टर शिव प्रसाद। तो ये है इलाचंद्र जोशी की। लोक साहित्यकार डॉक्टर शेर सिंह पांगती किस जनपद से संबंधित है? तो ये है आपके पिथौरागढ़ जनपद से संबंधित। दी हो, दी होली हिमालय पुस्तक के लेखक हैं। कौन है होली हिमालय पुस्तक के लेखक? ये है आपके ई शेरमन ओकले। उत्तराखंड के लोक साहित्य में कौन सी विद्या शामिल है? पौराणिक, परंपरागत, वीर गाथाएँ, उपयुक्त सभी। तो ये कौन सी हैं? ये सारी जो विद्याएँ हैं ये इसमें शामिल हैं, उपयुक्त सभी हो जाएगा। गजेटियर नैनीताल के ब्रिटिश लेखक निम्न में से कौन थे? तो गजेटियर नैनीताल के जो लेखक हैं, पिछले में भी जो है ये रिपीट हुआ था वो दोस्तों एक एक पार्ट में।
तो ये हैं मी नेमिन। संस्कृत साहित्य में किस नगर का नाम मायापुरी मिलता है? तो किसे मिलता है? हरिद्वार। हरिद्वार को ही मायापुरी जो है कहा जाता है दोस्तों। प्रथम गढ़वाली जिन्होंने अंग्रेजी भाषा का अध्ययन किया। अंशु जोशी ने किस क्रांतिकारी की जीवनी लिखी थी? तो इन्होंने लिखी थी किसकी? अमर शहीद अशफाक उल्ला खां। गुमानी पंत की रचनाएं किस साहित्यिक काल के अंतर्गत मानी जाती हैं? आदिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, रीतिमुक्त काल। तो ये मानी जाती है कहाँ? आदिकाल। कुमाऊनी साहित्य में चंद्रलाल चौधरी का मुख्यतः किस क्षेत्र में योगदान रहा है? नाटक, कहानी, गीत, लेखन। तो इनका रहा है योगदान कहानी के क्षेत्र में। किस लेखक को क्षेत्रीय या आंचलिक कथाकार भी कहा जाता है? तो बहुत बार आता है इसको जो है इंपॉर्टेंट में गिन लीजिए आप दोस्तों, शैलेश मटियानी। नंदा जागर पुस्तक के लेखक हैं। नंदा जागर पुस्तक के लेखक कौन है? बसंती बिष्ट। सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति के लिए प्रदान किया गया था? तो ये दिया गया था चिदम चिदम्बरा। प्रकृति के सुकुमार सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत और शिवानी। ठीक है, तो ये कहा गया था किसे? सुमित्रा नंदन पंत को। कुमाऊं के रस्मों रिवाज पुस्तक के लेखक हैं श्री पन्नालाल, श्री बद्रीदत्त पांडे, ठाकुर जोध सिंह नेगी, पंडित गंगादत्त उप्रेती। तो ये कहा गया था किसे? श्री पन्नालाल। संरक्षक या विनाश पुस्तक के लेखक हैं, तो कौन है इसके लेखक? सरला बहन। उत्तराखंड के पहले अंग्रेजी कवि कौन थे? Ruskin Bond, BD Sati, BD Kala, इनमें से कोई नहीं। तो ये है बीडी काला। पहाड़ चोर उपन्यास के लेखक है, तो काफी बार आता है ये वाला प्रश्न भी। हिमांशु जोशी, विद्यासागर नौटियाल, गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत। तो ये है कौन? विद्यासागर नौटियाल। कण्वाश्रम पुस्तक के लेखक कौन है? कालिदास, शिवानी, गुमानी पंत, ललिता प्रसाद नैथानी। ललिता प्रसाद नैथानी। हिमवंत का एक कवि का काव्य संग्रह है, किसका काव्य संग्रह है? चंद्रशेखर लोहिनी, चंद्र कुंवर बर्तवाल, एम एस बिष्ट, सुमित्रानंदन पंत। तो ये हैं चंद्र कुंवर बर्तवाल। होलदार, माया सरोवर, चांद और औरतों का शहर जैसे उपन्यासों के लेखक कौन हैं? शिवानी, शैलेश मटियानी, हिमांशु जोशी, सुमित्रानंदन पंत। तो ये हैं दोस्तों कौन? शैलेश मटियानी। भ्रमर गीत नामक कविताओं की रचना किस कुमाऊनी कवि ने की है? तो भ्रमर बी भ्रमर गीत जो है Pitambar Dutt Pandey. The valley of flowers के रचनाकार थे, तो कौन थे? Frank Smith. कनक वंश काव्य पुस्तक के लेखक हैं। कनक वंश के कनक वंश काव्य पुस्तक के लेखक हैं आपके बालकृष्ण भट्ट। पर्दे की रानी रचना है इला इलाचंद्र जोशी, सुमित्रा नंदन पंत, गुमानी पंत, शैलेश मटियानी। तो ये है इलाचंद्र जोशी। आवाज भी एक जगह है के कृतिकार हैं। इस, इसकी जो रचना की गई है वो की गई लीलाधर जगूड़ी द्वारा। नंदिनी गीत जो कविता है वो लिखी गई है शिवानी पंत द्वारा। गोरखवाणी पुस्तक के रचयिता कौन है? गोरखवाणी पुस्तक के रचयिता हैं सुदर्शन शाह। मृणाल पांडे का जन्म कहाँ हुआ था? पिथौरागढ़, कानपुर, मध्य प्रदेश, जयपुर। तो ये हुआ था कहाँ? मध्य प्रदेश में। गढ़वाली भाषा में अंगारा व रैबार पत्रिका किसने शुरू की? हरगोविंद पंत, गोविंद चातक, लीलाधर जगूड़ी, बद्रीदत्त पांडे। तो ये थे गोविंद चातक। उत्तराखंड का नवीन इतिहास पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये हैं यशवंत सिंह कटोच। कवि शिवदत्त सती का जन्म स्थान है तो कहाँ है? ये है अल्मोड़ा में। वैदिक इकोलॉजी पुस्तक किसने लिखी? गौरा पंत, विद्यावती डोभाल, वंदना शिवा और दीक्षा बिष्ट। तो वैदिक इकोलॉजी जो पुस्तक है वो लिखी गई थी दोस्तों वंदना शिवा द्वारा। अग्नि संभव रचना किसकी है? डॉक्टर गोविंद चातक, हिमांशु जोशी, लीलाधर जगूड़ी, विद्यासागर नौटियाल। तो यह है हिमांशु जोशी की। युगवाणी के रचयिता हैं डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल, सुमित्रा नंदन पंत, इलाचंद्र जोशी, शैलेश मटियानी। तो ये थे आपके सुमित्रा नंदन पंत। रात अब भी मौजूद है किसकी रचना है? तो ये है लीलाधर जगूड़ी की। वीरेंद्र डंगवाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस पुस्तक के लिए दिया गया? स्याही ताल के लिए, कल की बात के लिए, दुष्चक्र में सृष्टा के लिए, इसी दुनिया के लिए। तो ये गया था, ये दिया था दुष्चक्र में सृष्टा के लिए। पटरंग पुराना के उपन्यासकार हैं कृष्णा सोबती, शिवानी, मृणाल पांडे, गुमानी पंत। तो कौन थे? ये थे आपके मृणाल पांडे। उत्तराखंड में डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? कला, साहित्य, श्रम, समाज सेवा। तो ये दिया जाता है दोस्तों साहित्य के क्षेत्र में। हंड्रेड क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं इसमें। इसमें आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं आप कमेंट जरूर कीजिएगा। हिंदी और उत्तराखंड में अभी जो आपको टॉपिक चाहिए पुलिस कांस्टेबल के लिए हमारा जो फोकस है वो अभी सबसे पहले है। तो मेहनत जारी रखिए दोस्तों, एक न एक दिन लक्ष्य जरूर प्राप्त होगा। आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।